हाय फ्रेंड्स, अब चलते हैं पार्ट टू में। पार्ट वन में हमने देखा था कि टाइप टू Respiratory Failure में NIV लगाया था और वो फेल हो गया। पेशेंट को हमने इंट्यूबेट किया और Invasive Mechanical Ventilation पे डाल दिया। तो इस वाले पार्ट में हम Invasive Mechanical Ventilation की सेटिंग्स देखेंगे और क्या क्या प्रॉब्लम आती है, चैलेंजेस आते हैं, वो सब सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो अगर आपको केस याद हो तो हमारा एक सत्तर साल के बाबा थे, क्रॉनिक स्मोकर थे और वो COPD एक्यूट exacerbation में आए थे, जिनको कि टाइप टू Respiratory Failure था, एसिडोसिस था। NIV लगाया था, एक घंटे बाद में एबीजी रिपीट किया तो वो इम्प्रूव नहीं हुआ, पेशेंट ड्राउसी होता चला गया और उसको हमने लेबल कर दिया कि NIV फेलियर हो गया। उस पेशेंट को हमने इंट्यूबेट कर दिया और Mechanical Ventilation पे रख दिया। अब COPD में Mechanical Ventilation के क्या-क्या प्रिंसिपल्स होते हैं, तो जैसे कि नॉर्मल इंसान में जो मिनट वेंटिलेशन होता है उतना ही लगभग COPD पेशेंट को चाहिए, किसी को भी चाहिए। तो कितना होना चाहिए? फाइव टू सिक्स लीटर, एक मिनट में five to six litre minute ventilation होना चाहिए। पर ये याद रखना है कि डेड स्पेस वेंटिलेशन हमें कम रखना है। और डेड स्पेस वेंटिलेशन क्या होता है? Minute ventilation minus alveolar ventilation, जैसे कि हमने प्रीवियस पार्ट में डिस्कस किया था। टाइडल वॉल्यूम कितना होना चाहिए? टाइडल वॉल्यूम हमें कम से कम रखना चाहिए। क्यों? क्योंकि ऐसे पेशेंट्स में डायनामिक हाइपरइन्फ्लेशन होता है, मतलब एक्सपिरेटरी फेज में एयरवे कोलैप्स हो जाते हैं। तो अगर हम लोग ज़्यादा वॉल्यूम देंगे, ज़्यादा वॉल्यूम एक्सपायर करना पड़ेगा, ज़्यादा वॉल्यूम करेंगे तो वॉल्यूम ख़त्म नहीं हो पाएगा जब तक कि एयरवे हमारा कोलैप्स हो जाएगा, तो ऑटो पीप के चांस बढ़ जाते हैं। तो ऐसे पेशेंट में टाइडल वॉल्यूम लोअर साइड में ही रखना है। कितना रखना है? Six to eight M L per K G, per K G of ideal body weight. जो हम टाइडल वॉल्यूम कैलकुलेट करते हैं वो आइडियल बॉडी वेट से कैलकुलेट करते हैं। तो रफली चार सौ से पाँच सौ एम एल का टाइडल वॉल्यूम रखना है। रेस्पिरेटरी रेट लोअर रखनी है, ये एक इम्पॉर्टेंट है। जो टाइप वन Respiratory Failure होते हैं, जैसे कि आईएलडी है या एआरडीएस है, उसमें हम रेस्पिरेटरी रेट ज़्यादा रखते हैं। पर इन पेशेंट्स में, COPD पेशेंट में जहाँ पे कि एम्फाइसीमा होता है, ऐसे पेशेंट में रेस्पिरेटरी रेट कम रखते हैं, क्योंकि रेस्पिरेटरी रेट ज़्यादा रखेंगे तो इंस्पिरेटरी और एक्सपिरेटरी का टाइम कम हो जाएगा, स्पेशली एक्सपिरेटरी का टाइम। तो जब पेशेंट का एक्सपिरेटरी फेज छोटा हो जाएगा तो सारी हवा बाहर नहीं निकाल पाएगा और क्या होगा कि एयर अंदर ही रह जाएगी और उससे क्या होगा कि ऑटो पीप डेवलप हो जाएगा। इस COPD पेशेंट में आपने देखा होगा कि इनका एक्सपिरेटरी फेज लॉन्ग होता है, क्योंकि प्रॉब्लम एक्सपिरेटरी फेज में होती है।
तो इसलिए एक्सपिरेटरी फेज बड़ा करने के लिए हम लोग रेस्पिरेटरी रेट कम रखते हैं, आई रेशियो बढ़ा के रखते हैं। जबकि आईएलडी और रेस्पिरेटरी फेलियर जो एआरडीएस पेशेंट होते हैं जिनमें कि टाइप वन रेस्पिरेटरी फेलियर होता है, उसमें हम क्या रखते हैं कि इंस्पिरेटरी फेज बड़ा रखते हैं, एक्सपिरेटरी फेज बराबर रखते हैं या थोड़ा सा बड़ा रखते हैं। मतलब मेनली इंस्पिरेटरी फेज को ज़्यादा हम लोग प्रायोरिटी देते हैं, ज़्यादा बड़ा रखते हैं, क्योंकि उसमें प्रॉब्लम ऑक्सीजन की है, तो पेशेंट को ज़्यादा ऑक्सीजन मिलना है, कब मिलेगा? इंस्पिरेटरी फेज में। बट COPD पेशेंट में क्या है कि COPD पेशेंट में कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ जा रहा है, सीओ टू बढ़ जा रहा है, तो उसको वॉश आउट कराने के लिए एक्सपिरेटरी फेज बड़ा करना है। और क्यों बड़ा करना है? क्योंकि ऑटोपीप डेवलप ना हो और सीओ टू वॉश आउट हो जाए। तो ऐसे पेशेंट में आई रेशियो ज़्यादा रखते हैं, मतलब एक्सपिरेटरी रेट, एक्सपिरेटरी फेज बड़ा रखते हैं। और ये लगाने के बाद में देखना है कि एबीजी स्टेबल है कि नहीं है, वाइटल स्टेबल देखते हैं। और जो हमारा टारगेट प्लेटू प्रेशर होता है किसी भी वेंटिलेटर में, चाहे वो कोई भी इटोलॉजी हो, प्लेटू प्रेशर थर्टी से नीचे रखना है। अदरवाइज क्या होने के चांस बढ़ जाते हैं? बैरोट्रोमा। तो जो हमारा पेशेंट था उसका एबीजी क्या था? सेवन पॉइंट टू जीरो, एक सौ पाँच पीसीओ टू था, पीओ टू ठीक ठाक था। तो अब इसमें हमने वेंटिलेटर लगा दिया। कौन सा मोड यूज करना है? वॉल्यूम कंट्रोल और प्रेशर कंट्रोल। तो आप कोई सा भी मोड यूज कर सकते हैं, दोनों इक्वली इफेक्टिव होते हैं। पर ऐसे पेशेंट्स में जो कि COPD है, इसमें हमें टाइडल वॉल्यूम मॉनिटर करना है ताकि हम ज़्यादा उसको टाइडल वॉल्यूम ना दें। तो टाइडल वॉल्यूम ज़्यादा देंगे तो ऑटो पीप ज़्यादा डेवलप हो जाएगा। ऐसे में आप वॉल्यूम कंट्रोल दे दीजिए, क्योंकि वॉल्यूम कंट्रोल में आप टाइडल वॉल्यूम उतना ही सेट करते हैं जितना कि पेशेंट को ज़रूरत होती है। F I O two fifty percent just to keep saturation between ninety to ninety two percent, नब्बे से या अट्ठासी से नाइन्टी टू के बीच में ही रखना है, उतना ही F I O two set करते हैं। पीप स्टार्ट करते हैं सिक्स से, उसके बाद में हम कम भी कर सकते हैं, ज़्यादा कर सकते हैं, depends on patient condition. Tidal volume, tidal volume start with eight M L per K G. ज़्यादा भी नहीं देना है, कम भी नहीं देना है, क्योंकि कम देंगे तो हाइपोवेंटिलेशन हो जाएगा और हमारा सी ओ टू वॉश आउट नहीं होगा, क्योंकि आपको पता है कि टाइडल वॉल्यूम ही मिनट वेंटिलेशन बढ़ाता है, जो कि सी ओ टू वॉश आउट कराने में हेल्प करेगा। तो इस पेशेंट को मान लो तो माना कि सिक्सटी के जी वेट है, तो हमने four eighty eighty M L tidal volume set कर दिया। Respiratory rate very important, lower side में ट्वेल्व।
We can set from 10 to 14 और 15 मैक्सिमम, इससे ज़्यादा नहीं करना है, अदरवाइज एक्सपिरेटरी फेज छोटा हो जाएगा। आई रेशियो हमने सेट कर दिया वन इज टू थ्री, इसका मतलब एक पार्ट अगर इंस्पिरेटरी का है तो तीन पार्ट एक्सपिरेटरी का है। और हमें मॉनिटर करना है पी प्लेट, जिसमें मैंने बताया था कि पी प्लेट ज़्यादा होगा तो बैरोट्रोमा के चांस ज़्यादा होते हैं। तो सेटिंग इस तरह से रखनी है ताकि पी प्लेट हमारा लोअर साइड में रहे, लेस देन थर्टी रहे। और एक घंटे बाद में एबीजी कराना है, देखना है कि जिस काम के लिए हमने वेंटिलेटर लगाया है वो पर्पस सॉल्व हो रहा है कि नहीं हो रहा है, सीओ टू वॉश आउट हो रहा है कि नहीं हो रहा है, पेशेंट कॉन्शियस हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो इस पेशेंट में हमने ये सेटिंग लगा दी। अब एक घंटे बाद में हमने एबीजी रिपीट कराया तो हमने क्या देखा, जो हमारा पीएस था सेवन पॉइंट टू जीरो वो थोड़ा सा इम्प्रूव हुआ, सेवन पॉइंट टू टू हुआ। और जो पीसीओ टू था वो भी थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट हुआ, ऑक्सीजन भी इम्प्रूव हुआ, पर इट वाज नॉट सफिशिएंट। क्यों? क्योंकि पेशेंट अनरेस्पॉन्सिव था, जो पेशेंट ड्राउजी हुआ था, जो अनकॉन्शियस हुआ था, उसी कंडीशन सेम है। मतलब हमने पेशेंट को वेंटिलेटर तो लगाया लेकिन वो सफिशिएंट नहीं है। अगर सफिशिएंट होता तो सीओ टू वॉश आउट होता, जो पीएच है वो सिग्निफिकेंट चेंज होता और पेशेंट की कॉन्शियस रीगेन करती। पेशेंट ड्राउजी है, इसका मतलब इनएडिक्वेट वेंटिलेटरी सेटिंग है। फिर हमने क्या किया कि हमने सोचा कि अब वेंटिलेटर को बढ़ाना चाहिए। क्या बढ़ाना है? पेशेंट का मिनट वेंटिलेशन बढ़ाना है। क्यों? क्योंकि हमें सीओ टू वॉश आउट कराना है। जब वॉश आउट कराना है तो वेंटिलेशन बढ़ाना पड़ेगा पेशेंट का। कैसे बढ़ेगा? मिनट वेंटिलेशन से। अब मिनट वेंटिलेशन दो तरीके से बढ़ाया जा सकता है, क्योंकि मिनट वेंटिलेशन होता है tidal volume into respiratory rate. या तो आप रेस्पिरेटरी रेट बढ़ा दीजिए या टाइडल वॉल्यूम बढ़ा दीजिए। जैसे मैंने बताया था कि रेस्पिरेटरी रेट हम नहीं बढ़ाते हैं क्योंकि रेस्पिरेटरी रेट बढ़ा देंगे तो एक्सपिरेटरी जो फेज है वो छोटा हो जाएगा, तो जिससे क्या होगा कि पेशेंट का जो एक्सपिरेटरी जो एयर है अंदर वो बाहर नहीं निकल पाएगी, ऑटो पीप डेवलप हो जाएगा। तो इसलिए हम क्या करते हैं कि हम रेस्पिरेटरी रेट को नहीं बढ़ाते हैं। किसको बढ़ाएंगे? टाइडल वॉल्यूम को। तो टाइडल वॉल्यूम हमने बढ़ा दिया। तो टाइडल वॉल्यूम हमने जो पहले एट एम एल पर के जी था, फोर एटी एम एल था, उसको हमने फाइव फिफ्टी एम एल कर दिया। पीप भी कम कर दिया क्योंकि पीप ज़्यादा देने से भी मिनट वेंटिलेशन कम हो जाता है, तो हमने पीप भी थोड़ा कम कर दिया। एफ आई ओ टू कम कर दिया क्योंकि जो पेशेंट का पी ओ टू था वो लगभग ठीक आ रहा था, तो हमने एफ आई ओ टू भी कम कर दिया। रेस्पिरेटरी रेट सेम रखी, हम थोड़ा बढ़ा भी सकते थे पर लेकिन COPD पेशेंट में नहीं बढ़ाना चाहिए। आई रेशियो भी हमने सेम रखा। तो हमने क्या किया कि मिनट वेंटिलेशन बढ़ा दिया बाय इंक्रीजिंग टाइडल वॉल्यूम और पीप कम कर दी। तो दो हमने सेटिंग चेंज कर दी। ध्यान रखना है पी प्लेट का कि पी प्लेट तीस से ज़्यादा ना जाए, अदरवाइज बैरोट्रोमा हो जाएगा। अब क्या करना है कि एक घंटे बाद में एबीजी कराना है। एबीजी कराया तो पेशेंट पहले तो इम्प्रूव हुआ, लेकिन suddenly he got shock, hypotension. Patient का बीपी फॉल हो गया, टैकीकार्डिया हो गया। कितना फॉल हो गया? बिलो नाइनटी सिक्सटी चला गया, पल्स रेट बढ़ गई और जो प्लेटू प्रेशर था वो बढ़ गया। तो इमेजिन करिए पेशेंट जो इम्प्रूव कर रहा है सडन शॉक में चला जाए तो हम क्या सोचेंगे? पेशेंट को आइदर कार्डियोजेनिक शॉक हो गया, क्योंकि COPD पेशेंट में ज़्यादातर कार्डियक कोमोर्बिडिटी होती है, पेशेंट को न्यूमोथोरैक्स डेवलप हो गया या ऑटोपीप डेवलप हो गया। तो इनमें से कोई भी कंडीशन होगी तो पेशेंट शॉक में चला जाएगा। क्या करेंगे? कुछ नहीं करना है, आपको मॉनिटर देखना सबसे पहले। हमने मॉनिटर देखा तो क्या देखा कि जो एक्सपिरेटरी लिम्ब था वो बेसलाइन टच नहीं कर रहा था। ये फ्लो टाइम ग्राफ है, तो फ्लो टाइम ग्राफ में देखना है ये इंस्पिरेटरी पार्ट है, ये एक्सपिरेटरी पार्ट है। तो expiratory part should touch base line, ये बेस लाइन तो ये टच नहीं कर रहा है। तो इसका मतलब पेशेंट में ऑटोपीप डेवलप हो गया। अगर ऑटोपीप डेवलप हो जाएगा तो ये वीनस रिटर्न कम कर देगा, कार्डियक आउटपुट कम हो जाएगा, पेशेंट हाइपोटेंशन में चला जाएगा, पेशेंट शॉक में चला जाएगा। तो पेशेंट को ऑटोपीप डेवलप हो गया। ऑटोपीप डेवलप होने का क्या कारण है? डायनामिक हाइपरइन्फ्लेशन। जैसे मैंने पहले ही बताया था कि डायनामिक हाइपरइन्फ्लेशन में क्या होता है कि एक्सपिरेटरी फेज में कंप्लीट होने से पहले एयरवे क्लोज हो जाते हैं और एयर एल्वियोलाई के अंदर ही रह जाती है। जैसे जैसे सांस लेता रहेगा थोड़ी थोड़ी एयर एल्वियोलाई के अंदर रहती चली जाएगी और बढ़ती चली जाएगी। वो होता है ऑटोपीप। कहाँ तक बढ़ेगी? टीएलसी तक बढ़ जाती है। जब ऐसा होगा तो क्या होगा कि वेंटिलेशन खत्म हो जाएगा पेशेंट का, वीनस रिटर्न कम हो जाएगा और पेशेंट कार्डियक आउटपुट कम हो जाएगा और शॉक में चला जाएगा। तो कैसे देखना है इसको, how to diagnose ऑटोपीप? तो हम लोग देख सकते हैं ये दो ग्राफ से। ये फ्लो टाइम ग्राफ है जिसमें देख रहे हैं कि ये बेसलाइन पे नहीं पहुंच रहा है एक्सपिरेटरी फेज, और दूसरा ये फ्लो वॉल्यूम लूप है ये वाला। इसमें देख रहे हैं ये इंस्पिरेटरी फेज है, ये एक्सपिरेटरी फेज है। तो एक्सपिरेटरी फेज बेसलाइन पे नहीं पहुंच रही है, उससे पहले ही एयरवे क्लोज रह जा रहा है। तो ये जो अमाउंट है ये वाला, तो ये है ऑटोपीप।
ओके, दूसरा कैसे दे सकते हैं? कैप्नोग्राफी से। कैप्नोग्राफी से हम लोग सी ओ टू दे सकते हैं। अगर सी ओ टू बढ़ के आ रहा है इसका मतलब कैप्नोग्राफी में आ जाएगा। और क्या कर सकते हैं हम? एक्सपिरेटरी लिम्ब को होल्ड कर सकते हैं। जैसे कि वेंटिलेटर में क्या होता है, जैसे कि पेशेंट में क्या हो रहा है कि एक्सपिरेटरी फेज में एयरवे क्लोप कोलैप्स हो जा रहे हैं। अगर वहाँ पे हम होल्ड कर दें, मतलब एक्सपिरेटरी लिम्ब को बंद कर दें, तो क्या होगा कि जो एल्वियोलाई का प्रेशर होगा और एयरवे प्रेशर सेम हो जाएगा। मतलब नहीं समझे आप? जैसे ये एल्वियोलाई है, ये एयरवे है, तो एल्वियोलाई में प्रेशर इकट्ठा हो गया, ऑटो पीप डेवलप हो गया। तो अगर इसमें से एयर फ्लो रोक दें हम लोग, तो क्या होगा कि ये प्रेशर, ये वाला प्रेशर और ये वाला प्रेशर सेम हो जाएगा। तो इससे हम ऑटो पीप देख सकते हैं। तो एक्सपिरेटरी लिम्ब को होल्ड करके हम ऑटो पीप देख सकते हैं। और इंस्पिरेटरी लिम्ब को होल्ड करके क्या दे सकते हैं? प्लेटू प्रेशर दे सकते हैं। तो ये दो लिम्ब का अलग अलग सिग्निफिकेंस है। और कैसे चेक कर सकते हैं? अगर हम वेन्स सर्किट से अगर वेंटिलेट कर रहे हैं तो उसका जो बलून होता है, जो बड़ा होता है, वो बहुत धीमे धीमे फूलेगा। क्यों? क्योंकि एक्सपिरेटरी फेज बंद हो जा रहा है, तो वो फूलेगा ही नहीं एक स्टेज के बाद में आके। तो इससे भी हमें आइडिया लग जाएगा कि पेशेंट को ऑटोपीप डेवलप हो रहा है। लेकिन ये हमारे केस में क्यों हुआ, क्यों हुआ बताइए? क्योंकि हमने टाइडल वॉल्यूम बढ़ा दिया था पेशेंट का। तो टाइडल वॉल्यूम बढ़ जाएगा तो एक्सपिरेटरी फेज कंप्लीट ही नहीं हो पाएगी, एयर बाहर ही नहीं निकल पाएगी। पीप कम कर दिया था हम, ये हमने मिस्टेक की थी। पेशेंट्स को एक्सेसिव सीक्रीशन थे, जब सीक्रीशन ज़्यादा होंगे तो एयरवे नैरो हो जाएगा, एक्सपिरेटरी फेज में क्लोज होने के चांस बढ़ जाएँगे। और excessive small airway resistance due to COPD, COPD itself exacerbation patient आया था तो exacerbation में ब्रोंकोकंस्ट्रिक्शन बढ़ जाता है। तो ये चार फैक्टर हो गए जिसकी वजह से पेशेंट को ऑटोपीप डेवलप हो गया। अच्छा, जब पेशेंट को हम लोग मैकेनिकली वेंटिलेट कर रहे हैं, पेशेंट को, पेशेंट में वेंटिलेटर लगा दिया, तो ईच ब्रेथ के साथ थोड़ी थोड़ी एयर इकट्ठी होती रहती है एल्वोलाई में। तो आप देख रहे हैं कि ईच ब्रेथ में थोड़ा थोड़ा एयर इकट्ठा हो रहा है। कहाँ तक होगा? नियरली टोटल लंग कैपेसिटी तक। जैसे पहले वीडियो में भी बताया था पिछले वाले पार्ट में कि एयर इकट्ठा हो जाता है और टीएलसी तक पहुँच जाता है ऐसे, फिर सांस लेना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो ऐसे में क्या है, वर्क ऑफ ब्रीदिंग बढ़ जाती है। तो ऑटो पीप डेवलप हो गया, इसके डिसएडवांटेज क्या क्या है? पीप बढ़ गया मतलब हाइपर इन्फ्लेशन हो गया, तो डायफ्राम फ्लैटन हो जाएगा।
फ्लैटन जैसे पहले बताया था, अगर फ्लैटन हो जाएगा तो जो कॉन्ट्रेक्शन है, जो इंस्पिरेशन एक्सपिरेशन है, वो प्रॉब्लम आ जाएगी। तो क्या होगा, वर्क ऑफ ब्रीदिंग बढ़ जाएगी पेशेंट। क्यों? क्योंकि डायफ्राम फ्लैटन हो गया, मैकेनिकल डिसएडवांटेज हो गया। दूसरा आप नोटिस करेंगे कि इनफेक्टिव ट्रिगर हो जाएगा। पेशेंट ट्रिगर कर रहा है लेकिन वेंटिलेटर सेंस नहीं कर रहा। क्यों? क्योंकि ट्रिगर करने के लिए पेशेंट को इतना एफर्ट लगाना पड़ेगा, इतना नेगेटिव प्रेशर जनरेट करना पड़ेगा कि वेंटिलेटर सेंस कर ले। जैसे फॉर एग्जांपल जो हम लोग सेटिंग करते हैं वेंटिलेटर की, तो उसमें एक से दो centimetre of water trigger set करते हैं। मतलब पेशेंट अगर इतना जनरेट कर लिया तो वेंटिलेटर समझ जाएगा कि पेशेंट को जरूरत है और अपनी सांस दे देगा। पर ऑटो पीप डेवलप हो गया, मतलब ये नॉर्मल ट्रिगर है, इतना पेशेंट को ट्रिगर करना है। अगर ऑटो पीप डेवलप हो गया तो पेशेंट को इतना <clears throat> इकट्ठा करना पड़ेगा। जैसे पेशेंट का नॉर्मल सेट किया था हमने एक से दो और चार का उसको ऑटो पीप डेवलप हो गया, तो फोर प्लस वन पेशेंट को फाइव सेंटीमीटर वाटर का इफर्ट लगाना पड़ेगा, मतलब इंस्पिरेटरी जनरेट <clears throat> करना पड़ेगा। जब नेगेटिव प्रेशर जनरेट करेगा फाइव का, तब वेंटिलेटर सेंस करेगा कि पेशेंट को सांस देनी है। तो ये पेशेंट के लिए मुश्किल हो जाता है, इसलिए ट्रिगर फेल हो जाता है पेशेंट। तो ये एक प्रॉब्लम है इनफेक्टिव ट्रिगर, क्योंकि ऑटोपीप डेवलप हो जा रहा है। तीसरा, कार्डियक फंक्शन डीरेंज कंप्रोमाइज। जैसे बताया था कि वीनस रिटर्न कम हो जाता है, जिससे कि कार्डियक आउटपुट कम हो जाता है। फिर बैरोट्रोमा, क्योंकि जैसे एल्वोलाई में एयर इकट्ठी होती जा रही है, ऑटो पीप थोड़ी थोड़ी एवरी ब्रेथ इकट्ठी होती जा रही है, लास्ट में क्या होगा कि एल्वोलाई फूल जाएंगे और बस्ट हो जाएंगे। तो दिस कॉज बैरोट्रोमा। इससे क्या होगा, न्यूमोथोरैक्स डेवलप हो सकता है, न्यूमोमीडियास्टिनम, सर्जिकल एम्फाइसीमा, सब कुछ डेवलप हो सकता है। तो ये करता है ऑटोपीप। हमारे पेशेंट में क्या हुआ, पेशेंट को एक्यूट शॉक डेवलप हुआ, एक्यूट शॉक। तो इमीडिएटली क्या करना है, disconnect ventilator for few second. आप वेंटिलेटर से डिस्कनेक्ट कर दीजिए, जो ईटी ट्यूब है उसको आप हटा दीजिए, मतलब ईटी ट्यूब से वेंटिलेटर को डिस्कनेक्ट कर दीजिए। तो आप देखेंगे कि गश ऑफ एयर बाहर निकलेगी, आप फील कर सकते हैं, सुन सकते हैं कि एयर तेजी से बाहर निकलती है। अगर एयर निकलने के बाद में अगर उसका बीपी ठीक हो गया, इसका मतलब जो शॉक था वो ऑटोपीप की वजह से था। अगर शॉक परसिस्ट कर रहा है, इसका मतलब वो कार्डियोजेनिक शॉक।
कार्डियक में प्रॉब्लम आ गई। तो याद रखना है, जब पेशेंट को एक्यूट ऑटोपीप डेवलप हो गया जिसकी वजह से शॉक में जाता है पेशेंट, आप वेंटिलेटर डिस्कनेक्ट कर दीजिए, जिससे कि सारी हवा निकल जाएगी और पेशेंट इंप्रूव हो जाएगा। इंप्रूव नहीं हो रहा है तो हमें कार्डियक शॉक को इवेल्युएट करना पड़ेगा। जब हमने ये सब कर लिया, फिर हम आगे ऑटो पीप ना डेवलप हो या कम करने के लिए क्या-क्या कर सकते हैं। एक तो हम एक्सपिरेटरी रेस फेज को बढ़ा सकते हैं, मतलब आई रेशियो बढ़ा सकते हैं। जैसे पहले हम ये इंस्पिरेटरी फेज था, ये एक्सपिरेटरी फेज था, इसको हम और बढ़ा सकते हैं। तो एक्सपिरेटरी फेज को बढ़ाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, आई रेशियो बढ़ाना पड़ेगा, इंस्पिरेटरी टू एक्सपिरेटरी फेज बढ़ाना पड़ेगा, मतलब एक्सपिरेटरी फेज प्रोलॉन्ग करना पड़ेगा। कैसे कर सकते हैं, या तो रेस्पिरेटरी रेट कम कर दीजिए, फिर आई रेशियो बढ़ा दीजिए। दूसरा ये है कि इंस्पिरेटरी फेज है, पहले यूं दे रहे थे स्लोली स्लोली, अब फास्ट दे दें यूं करके। तो ये हो गया इंस्पिरेटरी फ्लो रेट। अगर इंस्पिरेटरी फ्लो रेट देंगे तो इंस्पिरेशन जल्दी हो जाएगा, तो इंस्पिरेशन जल्दी होगा तो एक्सपिरेशन को टाइम मिल जाएगा। तो एक्सपिरेटरी फेज लॉन्ग हो जाएगा तो ऑटो पीप डेवलप नहीं होगा। तीसरा क्या है कि अब एक्सटर्नल पीप अप्लाई कर सकते हैं। ध्यान रखना है कि ऑटो पीप जो डेवलप होता है वो होता है एल्वियोलर लेवल पे, at the end of expiration. और जो हम पीप लगाते हैं जिसको एक्सटर्नल पीप बोलते हैं, वो लगाते हैं एयरवे प्रेशर। तो आप इमेजिन करिए कि एक्सपिरेटरी फेज पे यहाँ प्रेशर लगा दिया तो ये बंद ही नहीं होगा, ये खुला रहेगा। इससे क्या है, एयर बाहर निकलती रहेगी। तो जितना का ऑटो पीप डेवलप हो रहा है उससे थोड़ा सा कम आप पीप दे दीजिए, एक्सटर्नल पीप। से फॉर एग्जांपल आपका 8 सेंटीमीटर ऑटो पीप डेवलप हो रहा है, आप 7 सेंटीमीटर का पीप लगा दीजिए यहाँ पे। तो इससे क्या होगा, जो एयरवे, जो एल्वियोलाई में जो एयर इकट्ठी हो रही थी सब बाहर निकल जाएगी, क्योंकि आपने जो पाइप था, जो विंड पाइप था, वो खोल दिया आपने। कैसे खोला, पीप लगा के। फिर जो एयरवे रेजिस्टेंस आ रहा है उसको कम करने के लिए आप ब्रोंकोडायलेटर दे सकते हैं, इन्फ्लामेशन कम करने के लिए स्टेरॉइड दे सकते हैं। अगर सीक्रीशन ज़्यादा है तो फिर आप सक्शन करिए। तो इन सभी मेथड से हम लोग ऑटो पीप का डेवलपमेंट कम कर सकते हैं। अगर थिक सीक्रीशंस है, इनफैक्ट मैं तो कहूँगा कि सभी पेशेंट्स में हमें H M E filter use करना चाहिए। एच एम ई का जो फुल फॉर्म होती है वो होता है हीट एंड मॉइस्चर एक्सचेंजर। हमारे एयरवे में म्यूकस ग्लैंड्स होती हैं, गॉबलेट सेल्स होती हैं, जो कि एयरवे को वेट रखती हैं, गीला रखती हैं। ओके, और हमारे जो बॉडी का टेम्परेचर होता है वो थर्टी सेवन डिग्री होता है, तो मतलब हीट भी होती है हमारे एयरवे में और मॉइस्चर भी होता है। जब हम वेंटिलेटर लगाते हैं तो सारा ये लॉस हो जाता है, तो ये लॉस ना हो इसलिए हम ये फिल्टर लगाते हैं। तो ये फिल्टर क्या करता है, एचएमई फिल्टर क्या करता है, जो अंदर की हीट और मॉइस्चर होता है वो अंदर ही रिटेन रखता है। तुम्हारे एयरवे में जो हीट और मॉइस्चर है वो अंदर ही रहेगी, जो सीक्रीशंस होंगे वो ड्राई अप नहीं होंगे। सीक्रीशन ड्राई अप नहीं होंगे तो ट्रैप नहीं होंगे और उसको आप सक कर सकते हैं। तो इसलिए हमें याद रखना है कि सभी पेशेंट में एचएमई फिल्टर लगाना है, स्पेशली जिसमें कि एयरवे ड्राई हो रहा हो, सीक्रीशंस निकल नहीं पा रहे हो। दूसरा, COPD का पेशेंट है, नेबुलाइज कराना है। ध्यान रखना है कि जो नेबुलाइजर अटैच करना है वो एचएमई फिल्टर के बाद यू अटैच करना है। अगर पहले कर देंगे तो नेबुलाइज होगा ही नहीं। ऐसे पेशेंट में एचएमई फिल्टर और जो टी जो ट्रैक जो ईटी ट्यूब होती है उसके बीच में कनेक्ट करना है। तो एयरवे ब्रोंकोडायलेटर देंगे तो इससे क्या एयरवे जो हमारा है वो फैल जाएगा और डायलेट हो जाएगा। एयरवे रेजिस्टेंस कैसे कम कर सकते हैं, जो ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन था तो कैसे कम कर सकते हैं, जो टोटल रेजिस्टेंस होता है, क्योंकि ईटी ट्यूब होती है बड़ी सी, जो वेंटिलेटर सर्किट होता है, ये सब एयरवे रेजिस्टेंस में ही काउंट होता है। कैसे कम कर सकते हैं, अगर बढ़ा हुआ हो तो ईटी ट्यूब छोटा कर दीजिए। मान लो आपकी ईटी ट्यूब आपकी बहुत लंबी है तो आप उसको थोड़ा छोटा कर दीजिए। सर्किट जो वेंटी सर्किट है उसको भी आप छोटा कर सकते हैं। और फ्रीक्वेंट सक्शनिंग, सीक्रीशंस बहुत होते हैं COPD पेशेंट में, तो आप बार बार सक करके सारा सीक्रीशंस बाहर निकाल सकते हैं। तो हमारे पेशेंट में हमने ऑटो पीप डेवलप हो गया था, डिस्कनेक्ट कर दिया, सारा एयर बाहर निकल गई। अब हमें क्या है कि फिर से वेंटिलेटर लगाना है, तो हमने क्या किया कि एफ आई ओ टू हमने कम कर दिया, क्योंकि ऑक्सीजन में प्रॉब्लम नहीं थी, प्रॉब्लम कहाँ थी, सी ओ टू वॉश आउट कराने में। पीप हमने फिर से बढ़ा दिया सिक्स का, पहले सिक्स था, फाइव किया, फिर सिक्स कर दिया। टाइडल वॉल्यूम हमने कम कर दिया। पर याद रखना है पहले टाइडल वॉल्यूम फोर एटी लगाया था तो सी ओ टू वॉश आउट नहीं हो रहा था, तो पहले से तो बढ़ाना है लेकिन सेकंड टाइम से कम कर देना है, क्योंकि हमें ऑटो पीप प्रिवेंट करना है। रेस्पिरेट सेम रखी है लेकिन हमने आई रेशियो बढ़ा दिया दिस टाइम। पहले हमने कितना रखा था वन पॉइंट थ्री, अब हमने कर दिया वन पॉइंट थ्री फाइव। तो एक्सपिरेटरी फेज प्रोलॉन्ग करके हम ऑटो पीप प्रिवेंट कर सकते हैं।
और हमने क्या किया, एचएमई फिल्टर यूज कर लिया ताकि सिक्रीशंस ड्राई ना हो, सक्शनिंग करते रहे ताकि सिक्रीशंस बाहर आते रहे, नेबुलाइजेशन यूज किया, ईटी ट्यूब लंबी थी छोटा कर दिया जिससे कि एयरवे रेजिस्टेंस कम हो गया, एंटीबायोटिक दिया और एडिक्वेट न्यूट्रिशन दिया। पेशेंट इंप्रूव होने लगा और दो दिन में पेशेंट काफ़ी स्टेबल हो गया, एबीजी स्टेबल हो गया, वाइटल स्टेबल हो गए, पेशेंट कॉन्शियस हो गया, फुली कॉन्शियस, जीसीएस फिफ्टीन आ गया। अब क्या करेंगे, अब पेशेंट्स को वीन करेंगे हम, भाई कोशिश करेंगे ना वेंटिलेटर हट जाए। तो वीन करने के लिए क्या करते हैं, हम उसका प्रेशर कम करते जाते हैं। तो हम क्या लगाते हैं, प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन। तो इसमें क्या होता है कि पेशेंट सांस लेगा लेकिन वेंटिलेटर वेंटिलेटर सपोर्ट कर देगा। थोड़ा सा आप सांस लीजिए, वेंटिलेटर आप सपोर्ट कर देगा। आप मान लो 200 का ले रहे हैं तो वेंटिलेटर आपको 300 का दे देगा, अगर आप 300 ले रहे हैं तो वेंटिलेटर 200 का दे देगा। तो जितना आप ले रहे हैं उससे ऊपर आपके वेंटिलेटर हेल्प करेगा, लेकिन सांस आपको ही लेनी है। तो ये वीनिंग इस तरह से करते हैं, किससे, प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन से। तो इसका डिटेल वीडियो मैंने पहले बना रखा है, तो आप देख सकते हैं। तो ये एक वीनिंग का <clears throat> कोशिश करते हैं। अदर प्रॉब्लम क्या क्या आती है COPD पेशेंट में, सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वीनिंग डिफिकल्टी। तो हमने पेशेंट को अब सोचा कि एक्सट्यूबेट कर दें, पर एक्सट्यूबेट करने से पहले स्पॉन्टेनियस ब्रीदिंग ट्रायल देना पड़ता है। तो कैसे देते हैं, टीपीस ट्रायल से। हमने पेशेंट को टीपीस ट्रायल दिया पर पेशेंट टॉलरेट नहीं कर रहा है। क्यों नहीं कर रहा है? क्योंकि जो ईटी ट्यूब है वो नैरो होती है और पेशेंट को उतना टाइडल वॉल्यूम नहीं मिल पा रहा है, क्योंकि जो ट्यूब है वो नैरो है, तो टाइडल वॉल्यूम नहीं मिलेगा पेशेंट को, तो क्या होगा, पेशेंट जल्दी जल्दी सांस लेगा, टैकीपनिया हो जाएगा, वर्क ऑफ ब्रीदिंग बढ़ जाएगी, वर्क ऑफ ब्रीदिंग बढ़ जाएगी, मसल फटीग हो जाएगी, मसल फटीग हो जाएगी, पेशेंट हाइपोवेंटिलेशन होगा, सीओ टू इंक्रीज हो जाएगा। तो हमारा पेशेंट टीपीस ट्रायल नहीं टॉलरेट कर रहा है। फिर दूसरा मेथड क्या है, NIV के थ्रू, मतलब सॉरी प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन के थ्रू। तो इसमें प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन में वीनिंग कैसे करते हैं कि हम प्रेशर कम करते जाते हैं। पहले मान लो ट्वेल्व का दे रहे हैं, फिर हम टेन का दिया, फिर हमने एट का दिया, देखते हैं पेशेंट कहाँ तक कंफर्टेबल है। तो जो आइडियल होता है, जो स्पॉन्टेनियस स्पॉन्टेनियस ब्रीदिंग ट्रायल के जो इक्विवेलेंट होता है वो होता है five pressure support, five to six. तो इस पेशेंट में हम लोग कम किए लेकिन टेन से कम नहीं कर पा रहे हैं। टेन से कम करते ही पेशेंट को इनएडिक्वेट वेंटिलेशन मिल रहा है और पेशेंट का सीओ टू राइज हो जा रहा है। तो जैसे रिड्यूस कर रहे हैं पेशेंट इज गेटिंग हाइपोवेंटिलेशन। तो दोनों स्पॉन्टेनियस ब्रीदिंग ट्रायल हमारे फेल हो गए। तो ऐसे पेशेंट में क्या करना चाहिए, तो गाइडलाइन कहती है कि ऐसे पेशेंट में आप एक्सट्यूबेट कर दिए और NIV लगा दिए।
तो इस पेशेंट में हमने एक्सट्यूबेट कर दिया, NIV लगा दिया और पेशेंट को हमने डिस्चार्ज कर दिया बाद। पर याद रखना है, डिस्चार्ज करने से पहले पेशेंट्स को बोलना है कि स्मोकिंग छोड़ दो भाई, वैक्सीन लगवा लो, very important. Every COPD patient को वैक्सीन लगनी है। कौन सी vaccine? Pneumonia vaccine and flu vaccine. अब गाइडलाइन कहती है कि आप कोविड भी लगवाइए, आरएसवी भी लगवाइए और पर्टुसिस वो भी लगवाइए, बट फ्लू वैक्सीन और निमोनिया वैक्सीन तो मस्ट है। और दिस टाइम उसे कहिए कि रेगुलर ट्रीटमेंट ले, क्योंकि बार बार exacerbation होगा तो लंग कैपेसिटी कम होती चली जाएगी और मोर्टेलिटी एंड मॉर्बिडिटी बढ़ती चली जाएगी। तो exacerbation को रोकने के लिए patient need to take regular medication. So that's all in this module. So thank you very much. अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा है तो प्लीज़ लाइक करिए, कमेंट करके मुझे बताइए कि ये वीडियो कैसा लगा, और कोई क्वेरी हो तो मुझे बताइए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर करिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। Thank you very much.